यार एक काम करो पांसो कई डाल दो क्यों बार-बार रेडियो स्टेशन चेंज कर रहे हूँ? कब से कोशिश कर रहे हूँ कि अच्छा काना लगाओ लेकिन हर स्टेशन पर भाजपा सरकार के विज्यापन खतम होने का नामी नहीं लेते वो देखो पेट्रोल संचुरी मार रहा है वो गैस सिलेंडर नौसो के उपर पहुच गया और ये भाई साब या खड़े खड़े बस मुस्कुरा रहे हैं बार-बार स्टेशन चेंज करने से कुछ नहीं होगा इस बारे काम करते हैं ये विज्यापन वाली भाजपा सरकारी चेंज कर देते हैं कॉंग्रेस के सार वक्त है बदलाव का कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का आप देख रहे हैं दखल न्यूज चनाव लड़ने का मन बना बैठे नेता जी को कोई रोक नहीं सकता फिर चाहें निर्दलिये क्यों ना लड़ना पड़े ऐसा ही कुछ देखने को मिला हुजूर के जितेंद्र डागा के साथ जिन्हें किसी भी पार्टी से टिकेट ना मिलने के बावजूद उन्होंने निर्दलिये चनाव लड़ने का फैसला किया है हुजूर छेतर से पूर्व विधायक जितेंद्र डागा को ना ही भाजपाने टिकेट दिया और ना ही कॉंग्रेस ने ऐसे में अपनी साख को बचाए रखने के लिए निर्दलिये ही डागा ने चनाव की ताल ठोक दिये है ऐसे में आज डागा ने डागा हाउस में अपनी सभी समर्थकों के साथ बैटा की साथ ही जितें डागा ने कहा कि जो भी विकास कारे दिख रहे हैं इनकी घोषणा मेरे कारिकाल में ही हो चुकी थी कई विकास कारे तो मैंने ही करवाए हैं मुझसे जनता ने चुनाव लड़ने की उमीद रखी है जो जनता कहेगी मैं वही करूंगा डागा हाउस में बड़ी संख्या में डागा समर्थक मौजूद रहे पोलार पे किये हैं और कामजें बड़ी और Μाला नहींlag में मौन मौनी जब जीत जैँगे जम जिञाएंगे जब जनता जीत जाएंगी जो भी करना होगा तब करूंगा और मेरे लिए जनता चांथ जनता कमानी है जनता लोग कि लंता ही अपना विकास करेगी उपने काम रहे गा सैयोग करना परेशानियों जो भी सैयोग होगा मैं हमेशा कोशीज करूंगा कि जनता के सांत रहूं जनता की परेशानी के सांत कर खाला रहूं आप देख रहे हैं तखल नियुद्ट यार एक काम करो पासो कर डाल दो क्यों बार बार रेडियो स्टेशन चेंज कर रहे हूं कब से कोशिश कर रहे हूं कि अच्छा काना लगाओ लेकिन हर स्टेशन पर भाजपा सरकार के विध्यापन खत्म होने का नामी नहीं लेते वो देखो पेट्रोल संचुरी मार रहा है वो गैस सिलेंडर 900 के उपर पहुच गया और ये भाई साब या खड़े खड़े बस मुस्कुरा रहे हैं बार-बार स्टेशन चेंज करने से कुछ नहीं होगा इस बारे काम करते हैं ये विध्यापन वाली भाजपा सरकारी चेंज कर देते हैं कॉंग्रेस के सार वक्त है बदलाव का कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का